दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Fantasy Army की एक और नई वीडियो के अंदर। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं Chennai Super Kings versus Kolkata Knight Riders के बीच में, जो इस आईपीएल का 22वां मुकाबला आज आपको खेला जाता हुआ दिखेगा। इस मैच में कैसे आपको अपनी फैंटेसी टीम बनानी है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनका सिलेक्शन परसेंट तो आज के मैच में बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर आप उनका सामने वाली टीम के सामने रिकॉर्ड देखोगे वो इतना खराब है कि आप खुद कहोगे कि भाई इस खिलाड़ी को तो ग्रैंड लीग में ट्राई नहीं कर रहे। सबसे पहला नाम बता दो, सुनील नारायण। सुनील नारायण का रिकॉर्ड देखना, मैंने स्मॉल लीग वाली वीडियो में भी बताया था, नारायण का रिकॉर्ड देखना इस मैदान पे चेन्नई के आगे बहुत ज्यादा खराब है। इसके अलावा फिल सॉल्ट इस मैदान पे चेन्नई के आगे रिकॉर्ड खराब, वेंकटेश अय्यर इस मैदान पे चेन्नई के आगे रिकॉर्ड खराब, अजिंक्य रहाणे इस मैदान पे और यहां पर कोलकाता के आगे रिकॉर्ड खराब। तो ऐसे बहुत सारे खिलाड़ी हैं जिनको आज के मैच में ना 90-90% लोगों ने अपनी टीम में लिया है, लेकिन अगर आप उनका रिकॉर्ड देखोगे ना तो आप खुद कहोगे कि भाई आज इसको ट्राई नहीं कर रहे। तो यही सारी चीजें ना इस ग्रैंड लीग की वीडियो में आपको बताने वाला हूं। आपको देखो आज के मैच में मैं 6 ग्रैंड लीग की टीम बना के तो दिखाऊंगा, लेकिन मेरा जो मेन आज के मैच में काम है कि ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है, वो डिफरेंशियल खिलाड़ी कौन से हैं जिनका सिलेक्शन परसेंट कम है, और वो हाई सिलेक्शन वाले प्लेयर कौन से हैं जिनका रिकॉर्ड खराब है। ये सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आज के मैच में आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं ना तो इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक आप लोग जरूर वॉच करिएगा। दोस्तों उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिस भी भाई ने अभी तक हमारे Fantasy Army चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलने चाहिए, तो बेल आइकन आप लोग यहां पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। अब आप लोग अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े ना तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, इस वाले लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएंगे। एक तो ये तरीका हो गया टेलीग्राम से ज्वाइन करने का। एक दूसरा तरीका आपको बताता हूं, इस चैनल के Fantasy Army चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा, ये अबाउट का बटन दिख रहा है, इस पे क्लिक करके ना आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं टेलीग्राम ज्वाइन लिंक का लिंक है, इस पे क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं। तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी। तो दोस्तों जो तरीका मैंने आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ने का बताया है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। एक तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इस चैनल के अबाउट सेक्शन में चले जाइए, वहां पे मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, जाके जुड़ जाइए। क्योंकि टॉस के बाद की जितनी भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, चाहे वो प्लेइंग 11 हो, चाहे वो मेरे ऑडियो नोट्स हो, या फिर मेरी स्मॉल लीग की फाइनल टीम हो, सब कुछ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो यहां पर पसंद आती है वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। 5000 लाइक का बहुत छोटा सा टारगेट आप लोगों के सामने रख रहा हूं। आई होप कि आप 5000 लाइक कंप्लीट करवाएंगे, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहां से स्टार्ट करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले ना मैं आप लोगों को यहां पर पिच रिपोर्ट समझा देता हूं, ताकि आज के मैच में जो मैंने ग्रैंड लीग की टीम यहां पर बनाई है ना, वो किस लिए बनाई है और क्यों बनाई है, ये चीज आपको समझ में आ जाए। तो सबसे पहले मैच खेला जाएगा एमए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में, या फिर आप ये भी कह सकते हैं चेपॉक में आपको ये मैच जो है खेला जाता हुआ दिखेगा। बात करते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में कि भैया चेपॉक की हमें पिच जो है कैसी देखने को मिलेगी। देखो इस सीजन ना आईपीएल के दो मुकाबले चेपॉक में खेले गए हैं और दोनों मुकाबलों के अंदर हमने एक ही चीज देखी है कि जो पिच थी ना वो बल्लेबाजों के लिए सबसे ज्यादा मददगार थी। और ये चीज मैंने आपको पहली वीडियो के अंदर भी बताई थी जब यहां पर चेन्नई और आरसीबी का मैच हुआ था, एमए चिदम्बरम स्टेडियम पे चेन्नई आरसीबी का जब पहला मैच हुआ था आईपीएल का, उसमें भी ये चीज मैंने बोली थी कि यहां पर जो अब पिचेस बनाई जा रही है ना वो बल्लेबाजों के फेवर में है, बल्लेबाजों के लिए यहां पे सबसे ज्यादा मदद है, ये चीज ध्यान रखिएगा। रिसेंट टाइम में जितने भी यहां पर मैचेस हुए हैं सभी में आपको ना यहां पर रन देखने को मिलेंगे, ये चीज आपको क्लियर कर देता हूं। बात करूं बॉलर्स की कि भैया बॉलर्स के लिए यहां पे मदद है या नहीं है। देखो अगर ये लोग पिच में घास छोड़ते हैं, अगर पिच रिपोर्ट में आता है कि आज के मैच में ग्रास छोड़ी जाएगी, तो शुरुआती जो एक से लेके छह ओवर होंगे ना वहां पर तेज गेंदबाजों को अच्छा खासा मूवमेंट मिलेगा, ये चीज यहां पे ध्यान रखिएगा। क्योंकि कई बार मैंने ये चीज देखी है कि चेपॉक की पिच भले ही बल्लेबाजी के लिए ये लोग अच्छी बना रहे हैं, लेकिन पिच पे ये लोग घास छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को मूवमेंट जो है मिलता है। और अगर यहां पे ये लोग ग्रास नहीं छोड़ते हैं तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि फॉर फास्ट बॉलर ना आपके लिए काम तो आएंगे, लेकिन वो फास्ट बॉलर फिर काम आएंगे जो स्लोअर वंस और कटर्स का अच्छा खासा प्रयोग करते हैं। जो स्लोअर वंस और कटर्स के लिए यहां पे जाने जाते हैं ना, वो फास्ट बॉलर काम आएंगे। तो थोड़ा सा यहां पर पिच रिपोर्ट के टाइम पे आपको ये चीज जरूर चेक करनी है कि घास है या नहीं है आज के मैच में। बात करूं स्पिनर की तो देखो चेपॉक की जो पिच है ना वो यहां पर ड्रायर साइड पे रहती है, यहां की विकेट ना 90% टाइम ना ड्रायर साइड पे रहती है, तो थोड़ा बहुत स्पिनर को टर्न मिलता है। हालांकि इस सीजन तो वो भी मुझे देखने को नहीं मिला, लेकिन हाँ अगर ये लोग यहां पर यूज्ड सरफेस का यूज करते हैं ना, थोड़ा सा स्पिनर को मदद मिल सकती है, वरना उतना ज्यादा स्पिनर के लिए यहां पे मदद नहीं होगी। ओवरऑल यहां पर बल्लेबाजों के लिए मदद है और बल्लेबाजी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, उस अकॉर्डिंग टीम बनाएंगे। लेकिन एक दो टीमें मैं आपको ऐसी भी दिखाऊंगा, अगर शुरुआत में मूवमेंट मिल गया तब आपको टीम कैसे बनानी है उस चीज का भी मैं आपको यहां पर आइडिया दे दूंगा, तो उस चीज की टेंशन आप लोग मत लीजिएगा। बात करते हैं कि आज के मैच में सीएसके की प्लेइंग 11 क्या रहेगी और सीएसके की तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा। देखो मेरे हिसाब से ना आज के मैच में सीएसके की टीम मुस्तफिजुर रहमान, मथीशा पथिराना और समीर रिजवी को खिलाएगी, क्योंकि पिछले मैच में खामोखा इन्होंने जो है यहां पर मोइन अली को खिलाया, उसके बाद इन्होंने अपनी टीम में महेश तीक्षणा को खिलाया। मुकेश चौधरी का तो चलो बनता भी है क्योंकि उनका एक खिलाड़ी यहां पर जो है निगल के चलते नहीं खेल रहा था, उनका बनता भी है। लेकिन बाकी चेंजेस मुझे लगा नहीं चेन्नई करना चाह रही थी, बट वो जबरदस्ती कर दिए चेन्नई ने। लेकिन आज के मैच में क्या इनकी प्लेइंग इलेवन रहेगी वो आपको बताता हूं। रचिन रविंद्रा, ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग करेंगे, वन डाउन पे अजिंक्य रहाणे, फिर Shivam Dube, Daryl Mitchell, Sameer Rizvi, Ravindra Jadeja, M S Dhoni, Deepak Chahar, Tushar Deshpande, Mustafizur Rahman, Matheesha Pathirana. ये रहेगी सीएसके की प्लेइंग इलेवन, ये रहेगा सीएसके का बैटिंग ऑर्डर। सीएसके की तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? रविंद्र जडेजा के चार ओवर पूरे, दीपक चहर के चार ओवर पूरे, देशपांडे के चार ओवर पूरे, रहमान के चार ओवर पूरे और मथीशा पथिराना के चार ओवर पूरे। तो बीस ओवर तो भैया यहीं पे आपके कंप्लीट हो जाएंगे। अगर टीम को जरूरत पड़ती है तो डैरिल मिचेल एक ओवर के आसपास आपको दे सकते हैं और एक ओवर की बॉलिंग आपको रचिन रविंद्रा भी दे सकते हैं, लेकिन इन दोनों के बॉलिंग करने के चांसेस ना थोड़े से यहां पे मुझे कम ही लग रहे हैं। अगर टीम जो है ये पांच बॉलर के साथ खेलेगी तो फिर यहां पे ध्यान रखना मिचेल और रचिन रविंद्रा के बॉलिंग करने के चांस कम ही रहेंगे। डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा? भैया मुस्तफिजुर रहमान डेथ ओवर में कंफर्म बॉलिंग करेंगे। दूसरी साइड से आपको मथीशा पथिराना डेथ ओवर में बॉलिंग देंगे। ये चीज मैं आपको पूरी तरीके से क्लियर कर देता हूं। अब इन सभी के अगर आप लोगों को रिकॉर्ड देखने हैं तो स्मॉल लीग वाली वीडियो में चले जाइए, वहां पर इन सभी प्लेयर्स के जो रिकॉर्ड है ना वो मैंने आपको अच्छे से समझा दिए हैं। अगर इस ग्रैंड लीग की वीडियो में भी आपको मैं सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड बताता ना तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी बन जाती, इसलिए मैंने यहां पर सिर्फ आपको प्लेइंग इलेवन दिखा दी है। अब आज के मैच में कोलकाता की प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी और कोलकाता की तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? देखो फिल सॉल्ट, सुनील नारायण टीम के लिए आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। वन डाउन पे वेंकटेश अय्यर, फिर श्रेयस अय्यर, फिर उसके बाद Angkrish Raghuvanshi, Andre Russell, Rinku Singh, Ramandeep Singh, Mitchell Starc, Harshit Rana, Varun Chakravarthy, Vaibhav Arora. ये रहेगी कोलकाता नाइट राइडर्स की प्लेइंग इलेवन, ये रहेगा इनका बैटिंग ऑर्डर। इनकी तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? देखो मिचेल स्टार्क, वरुण चक्रवर्ती चार चार ओवर पूरे करेंगे, हर्षित राणा और यहां पर वैभव अरोरा ये दोनों तीन तीन ओवर पूरे करेंगे। तो कितने ओवर हो गए? चार और चार आठ और तीन, यहां पर ग्यारह और तीन चौदह, चौदह ओवर हो गए आपके कंप्लीट। आखिरी बचे हुए जो यहां पर चार ओवर या छह ओवर रहेंगे वो जाएंगे भैया रसल और यहां पर सुनील नारायण के पास, जिसमें से रसल आपको तीन ओवर दे देंगे, नारायण आपको तीन ओवर दे देंगे। अगर टीम चाहे तो नारायण से एक ओवर यहां पर रुकवा के वैभव अरोरा का ओवर पूरा करवा सकती है या फिर हर्षित राणा का भी ओवर पूरा करवा सकती है, ये चीज ध्यान रखिएगा। डेथ में बॉलिंग कौन करेगा? देखो मिचेल स्टार्क तो भैया कंफर्म है कि डेथ ओवर में आएंगे बॉलिंग करने। दूसरी साइड से यह भी मुझे अब कंफर्म हो गया है कि टीम यहां पर डेथ ओवर में रसल को यूज करेगी, क्योंकि रसल जो है जनरली डेथ ओवर्स में विकेट निकालने के लिए जाने जाते हैं, तो वो ही आएंगे यहाँ पे कोलकाता की तरफ से डेथ में बॉलिंग करने। ये चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूं। अब इन सभी के भी अगर आप लोगों को रिकॉर्ड दिखने हैं तो स्मॉल लीग वाली वीडियो में आप लोग चले जाइएगा। बात करते हैं अब यहां पर मेन चीज के बारे में कि भैया ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है उसके बारे में बताओ। देखो ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है मैं सिंपल आपको बताता हूं। मेरे हिसाब से यही चार प्लेयर आज के मैच में अच्छे पिक है। हालांकि यहां पर कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिनको आ, मैंने लिखा नहीं है, लेकिन आ, लोगों ने उनको कैप्टन वाइस कैप्टन कराए, पर मैं पहले आ, अपने कैप्टन वाइस कैप्टन बताता हूं। ऋतुराज गायकवाड़, देखो ऋतुराज गायकवाड़ को कैप्टन वाइस कैप्टन करने का रीजन इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड देखो, सात मुकाबले कोलकाता के आगे 260 रन सैंतीस का एवरेज, इस मैदान पे 10 मुकाबलों में तीन सौ उनतीस रन है बत्तीस का एवरेज। इस मैदान पे कोलकाता के आगे इनका रिकॉर्ड काफी अच्छा है। दूसरी चीज क्या है, ये स्लो विकेट के भी अच्छे खिलाड़ी हैं, अगर पिच पे काफी ज्यादा बॉल फंस के आ रही है तब भी अच्छा खेलते हैं, स्पिन के भी अच्छे खिलाड़ी हैं। इनकी बस एक परेशानी है, जब शुरुआती ओवर्स में बहुत ज्यादा तेज गेंदबाजों को मूवमेंट होता है ना, ये तभी स्ट्रगल करते हैं। बट ये जो चेन्नई की पिच है ना, अगर इस पे ग्रास नहीं हुई तो तेज गेंदबाजों को मूवमेंट नहीं होगा, फिर उस केस में आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर करिएगा। दूसरे खिलाड़ी हैं रविंद्र जडेजा। देखो रविंद्र जडेजा का सिंपल सा रीजन कैप्टन वाइस कैप्टन करने का कि with the bat and ball दोनों से आपके लिए ये जो है काम आ जाएंगे। देखो बैटिंग से आपको जो है रविंद्र जडेजा जो है यहां पर पंद्रह बीस रन बना के दे देंगे, बॉलिंग में चार ओवर करेंगे, विकेट निकालेंगे। इस team के आगे तीस मुकाबलों में चार सौ सत्तावन रन, अड़तीस का एवरेज, उन्नीस विकेट। इस मैदान पे चवालीस मुकाबलों में चार सौ तेरह रन, अट्ठारह का एवरेज, तीस विकेट। अगर यहां पर ये जो है सिंपली यहां पर मुझे पंद्रह बीस रन बना के दे जाएं और बॉलिंग में यहां पर दो विकेट निकाल के दे जाएं, तो मैं यहां पर जो है कैप्टनसी ये इनको बनाना मेरा सफल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जडेजा जो है कोलकाता के आगे जनरली अच्छा करते हैं, ये चीज मैंने देखी है विद द बैट भी एंड विद द बॉल भी, तो इसलिए यहां पर मैं इनको team में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर करूंगा। रसल द मसल, देखो इनको तो बहुत सारे लोगों ने कैप्टन वाइस कैप्टन कराए, तो इनके बारे में तो बात करके फायदा नहीं है। रिकॉर्ड तो इनका अच्छा ही है, चौदह मुकाबलों में अड़तीस का एवरेज है, चेन्नई के आगे नौ विकेट भी है, आठ मुकाबले खेले हैं चेपॉक में दो सौ पांच रन, इकतालीस का एवरेज, आठ विकेट, तो इनको तो कैप्टन वाइस कैप्टन सब लोग करेंगे, तो इनके बारे में उतना बात करके फायदा नहीं है। लेकिन यहां पर जो बात करने वाला खिलाड़ी है वो है शिवम दुबे, स्पिन का अच्छा खिलाड़ी। चेपॉक के ऊपर अगर आप शिवम दुबे का रिकॉर्ड देखोगे पैंतीस का एवरेज है, अगर आप कोलकाता के आगे रिकॉर्ड देखोगे पैंतीस का एवरेज है। रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, लेकिन लोगों ने कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करा। मैं देख रहा था तीन परसेंट लोगों ने इनको कप्तान करा है, लेकिन हो सकता है इस वीडियो के बाद पांच परसेंट लोग इनको कप्तान करें। क्यों इनको कप्तान करना है? एक तो यहां पर कोलकाता में स्पिनर्स अच्छे हैं, सुनील नारायण हो गए, वरुण चक्रवर्ती हो गए, और ये team अगर सुयश शर्मा को भी लाती है तो स्पिन जो है कोलकाता की अच्छी है, तो ये स्पिन को अच्छा खेलेंगे, तो एक तो वो इनके पास एडवांटेज है कि स्पिन को अच्छा खेलेंगे तो आपके लिए रन बना के देंगे। दूसरी चीज क्या है कि ये जो चेपॉक की पिच है ना, यहां पर बल्लेबाजों के लिए मदद है, और यहां पर जो चेन्नई की team है इनको दूसरे डाउन पे भेज रही है। अगर मान लो यहाँ पे रचिन रविंद्रा ओवर हिटिंग में विकेट फेंक जाते हैं, अजिंक्य रहाणे जो स्पिन के आगे स्ट्रगल करते हैं वो यहां पर जल्दी विकेट फेंक जाते हैं, तो शिवम दुबे अगर यहां पर पावर प्ले के बाद ही बैटिंग करने आ जाते हैं, मतलब छह ओवर के बाद अगर बैटिंग आती है तो कम से कम सत्तर से अस्सी रन ये बना के जाएंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। इसलिए ये कैप्टनसी की एक अच्छी पिक रहेंगे, ये चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूं। ये चार खिलाड़ी हैं जो मेरे हिसाब से आज के मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी पिक है। आप कहोगे भाई सुनील नारायण, आगे देखना सुनील नारायण के बारे में। अब यहां पे बात करते हैं कि ग्रैंड लीग में डिफरेंशियल खिलाड़ी कौन से हैं जिनको आप आप ट्राई कर सकते हो, जिनका सिलेक्शन परसेंट आज के मैच में कुछ भी नहीं है। सबसे पहले खिलाड़ी रहेंगे भैया डेरिल मिचेल, 35% सिलेक्शन। हालांकि बहुत सारे लोगों ने स्मॉल लीग में भी ट्राई करा होगा। इस मैदान पे दो मुकाबलों में 46 रन, ओडीआई के दो मुकाबलों में 90 रन, रिकॉर्ड अच्छा है, स्पिन के अच्छे खिलाड़ी हैं। अगर यहां पर देखो चेन्नई का टॉप ऑर्डर जो है यहां पर थोड़ा सा कोलैप्स करता है तो यहां पर डेरिल मिचेल के बल्ले से आपको 40 से 50 रन की पारी देखने को मिल सकती है, तो इनको जरूर ट्राई करिएगा, खास करके तब जब चेन्नई की पहले बैटिंग हो। सेकंड बैटिंग के टाइम पे ना कई बार पता चेन्नई क्या कर रही है, चेन्नई यहां पर ना शिवम दुबे को इनसे ऊपर भेज दे रही है, जिस वजह से फिर इनको आखिरी के ओवर्स में बैटिंग मिल रही है, ज्यादा रन बनाने को मिल नहीं रहे। तो अगर पहले बैटिंग आती है डेरिल मिचेल को ट्राई करिएगा। उसके बाद यहाँ पे अगले खिलाड़ी है मथीशा पथिराना, बहुत अच्छे बॉलर। आज के मैच में देखो 90% चांस है कि आपको खेलते हुए दिखेंगे। अगर आप इनका सिलेक्शन परसेंट देखोगे 33% आपको यहां पर इनका सिलेक्शन देखने को मिलेगा। अब देखो जब ये आपको बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे ना, तब यहां पर जो है कोलकाता के हिटर्स खेल रहे होंगे, तो वहां पर 150 से इनकी जो यॉर्कर आएगी ना, वहां पर कोलकाता के जो बल्लेबाज हैं वो यहां पर स्ट्रगल कर सकते हैं, इसलिए ये जो है एक डिफरेंशियल पिक भी रहेंगे और कुछ टीमों में इनको कैप्टन वाइस कैप्टन भी करिएगा, ये चीज ध्यान रखिएगा। मुस्तफिजुर रहमान के साथ भी सेम है कि भैया डेथ ओवर में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, कटर्स और स्लोअर वंस के लिए जाने जाते हैं, विकेट टेकर बॉलर हैं, और जब ये जो है बॉलिंग कर रहे होंगे तब कोलकाता के हिटर्स खेल रहे होंगे, तो इनको भी कम से कम दो विकेट उस केस में मिल सकती है। तो अगर यहां पर पहले बॉलिंग आ रही है यहां पर चेन्नई की, तो इनको ट्राई करना, क्योंकि उस केस में आपको विकेट अच्छी खासी निकाल के दे देंगे। वरुण चक्रवर्ती की बात करो, इनको सिर्फ एक सिचुएशन में ट्राई करना, या तो आज के मैच में सेकंड बॉलिंग आ रही है तब ट्राई कर लो, क्योंकि चेन्नई अगर अंडर प्रेशर गई तो इनको विकेट दे सकती है, या फिर अगर पिच रिपोर्ट में आ रहा है कि पिच आज के मैच में ड्रायर साइड पे रहेगी तो इनको ट्राई कर लेना, क्योंकि अगर ड्रायर साइड पे पिच रही तो पहले बॉलिंग सेकंड बॉलिंग दोनों में इंपॉर्टेंट रहेंगे। इस मैदान पे चार मुकाबलों में पांच विकेट, चेन्नई के आगे आठ मुकाबलों में नौ विकेट है, लेकिन मैं इनसे दो विकेट की उम्मीद कर रहा हूं, क्योंकि चेन्नई में काफी ऐसे बल्लेबाज हैं जो स्पिन के आगे स्ट्रगल करते हैं। सबसे पहला नाम तो अजिंक्य रहाणे का ही मैं लेना चाहूंगा, दूसरा यहां पर जो है समीर रिजवी भी स्पिन को ठीक खेलते हैं, बहुत अच्छा नहीं, ठीक खेलते हैं, तो वो भी इनके आगे स्ट्रगल कर सकते हैं। तो ये चीज ध्यान रखिएगा कि सेकंड बॉलिंग के टाइम पे वरुण चक्रवर्ती एक गेम चेंजर पिक रहेंगे, ये चीज मैं आपको क्लियर कर देता हूं। अब बात करते हैं कि ग्रैंड लीग की टीम में आपको कौन से खिलाड़ियों को ड्रॉप करना है। पहला खिलाड़ी भैया सुनील नारायण, जिनको 18% लोगों ने कप्तान करा है, उनको आज के मैच में मैं ड्रॉप करने को बोल रहा हूं। सबसे पहला रीजन, इस मैदान पे छह मुकाबलों में 18 ही रन है, सात विकेट है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। उसके अलावा अगर आप चेन्नई के आगे देखोगे 19 मुकाबलों में छियानवे रन है, बाईस ही विकेट है। तो चेन्नई के आगे इस मैदान पे बहुत ज्यादा स्ट्रगल करते हैं। अभी तक जो यहां पर सुनील नारायण ने रन बनाए है ना, वो सिर्फ और सिर्फ बैटिंग विकेट पे बनाए है। लेकिन ये जो चेपॉक का मैदान है ना, यहां पर बल्लेबाजी करना इतना आसान नहीं है, बॉल बिल्कुल आसानी से बल्ले पे नहीं आती, स्ट्रगल आएगा इनका। आप कहोगे बॉलिंग करेंगे, देखो बॉलिंग में एक विकेट के आसपास निकाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा विकेट की उम्मीद मत करना। लेकिन मैंने आपको छोड़ने को इसलिए बोला है क्योंकि इस मैदान पे स्ट्रगल करेंगे।
लेकिन आप ना इनको कम से कम छह से सात टीम में ड्रॉप करना, कहीं पता चले बीस टीम आप बना रही हो बीस टीम में ड्रॉप कर दिया, ऐसा नहीं है। छह से सात टीम में ड्रॉप करना, क्योंकि अगर ये नहीं चले तो जिन छह सात टीमों में आपने इनको नहीं लिया होगा ना, वहां वन साइडेड विन कर जाओगे। दूसरा भैया फिल सॉल्ट है, चौरानवे परसेंट नमकीन बहुत है, लेकिन दिक्कत क्या है कि भैया यहां पर जो है शुरुआत में थोड़ा बहुत मूवमेंट मिलता है, स्ट्रगल कर सकते हैं, ओवर हिटिंग में विकेट फेंक जाएंगे। दो मुकाबले खेले हैं इन्होंने चेन्नई के आगे, बीस ही रन है, इस मैदान पे एक मुकाबले में सत्रह ही रन है, तो उतना कुछ खासा रिकॉर्ड आपको देखने को नहीं मिलेगा इनका, इसलिए आराम से छोड़ दीजिएगा। लेकिन आप जब इनको छोड़े ना तो एम एस धोनी को फिर आपको टीम में लेना होगा, ये चीज यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और धोनी साहब को लेना यानी कि थोड़ा सा रिस्क रहेगा क्योंकि वो बैटिंग नीचे करते हैं। अजिंक्य रहाणे भैया इनकी कमजोरी तो मैं आपको बार बार बता चुका हूं, स्पिन के काफी खराब खिलाड़ी हैं और जो कोलकाता की टीम है उसमें स्पिनर बहुत अच्छे अच्छे हैं, वरुण चक्रवर्ती, नारायण, फिर यहाँ पर सुयश शर्मा खेल जाए तो वो तो स्पिनर अच्छे हैं, तो उतने ज्यादा चलने के चांस नहीं है। तभी देखो इस मैदान पे चौदह मुकाबलों में दो सौ बारह रन, सोलह का एवरेज, क्योंकि चेपॉक में टर्न मिलता था पहले इसलिए स्ट्रगल था। बाकी बाईस मुकाबले खेले हैं इन्होंने कोलकाता के आगे, पांच सौ पैंसठ रन, छब्बीस का एवरेज। कोलकाता के आगे भी उतना कुछ खासा रिकॉर्ड नहीं है, आराम से छोड़ देना। वेंकटेश अय्यर तगड़े हिटर हैं, हिटिंग करने के लिए जाने जाते हैं, लेकिन स्लो विकेट के ऊपर ना वेंकटेश अय्यर का स्ट्रगल आता है। हालांकि चेन्नई के आगे भी ना कोई बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है वेंकटेश अय्यर का, पांच मुकाबलों में एक सौ तेरह रन है, बाईस का एवरेज है। इस मैदान पे एक मुकाबला खेले हैं, नौ रन है। क्यों? क्योंकि जो भी यहां पर थोड़ा सा अपने आप को टाइम देते हैं ना वही बल्लेबाज चलते हैं, जो आके हर बॉल पे हिट करने की कोशिश करते हैं वो स्ट्रगल करते हैं। तो वेंकटेश अय्यर को आप ग्रैंड लीग में छोड़ने का रिस्क यहां जरूर ले सकते हैं। तो खास करके नारायण और सॉल्ट को अगर आप अपनी टीम में छोड़ रहे हो ना तो दीपक चहर को जरूर लेके चलना, ये चीज यहां पे ध्यान रखिएगा। चलिए अब देखते हैं आज के मैच में हमारी ग्रैंड लीग की टीम क्या रहेगी। देखो अब जो है ना मैं आपको छह ग्रैंड लीग की टीम यहाँ पे समझाने वाला हूं। ये जो छह ग्रैंड लीग की टीम है ना, इनसे सिर्फ इंफॉर्मेशन लीजिएगा, कैसे कैसे कॉम्बिनेशन बना सकते हैं ये चीज देखिएगा। टीम को कॉपी मत करिएगा क्योंकि जरूरी नहीं है कि ये छह की छह ग्रैंड लीग की टीम ना आज के मैच में विन कर जाए। हाँ, एक दो चेंजेस अगर आप करते हो तब आप यहां पर ग्रैंड लीग विन जरूर कर सकते हो, लेकिन कॉपी मत करिएगा क्योंकि सेम टीम मैंने भी आज के मैच में यहां पर लगा रखी है। अब पहली टीम की तरफ देखते हैं। पहली टीम है यहां पर हमारी कोलकाता के टॉप थ्री फ्लॉप। अब देखो कोलकाता के अगर टॉप थ्री आज के मैच में फ्लॉप होते हैं उस केस में टीम क्यों बनानी है। आपको मैंने कोलकाता के टॉप थ्री का रिकॉर्ड अभी दिखाया था। कोलकाता के टॉप थ्री स्ट्रगल करते हैं, चाहे चेपॉक में हो चाहे यहां चेन्नई के सामने हो, तो मैंने तीनों को छोड़ दिया। अब अगर मैं कोलकाता के टॉप थ्री छोड़ रहा हूं तो मुझे पावर प्ले के बॉलर चाहिए, तो भैया दीपक चहर साहब को मैंने टीम में रख लिया। दीपक चहर के साथ आप यहां पर देखो मैंने मुस्तफिजुर रहमान को रख लिया क्योंकि दोनों पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे, विकेट मिलेगी। अब यहां पर अगर मैं कोलकाता का टॉप थ्री छोड़ रहा हूं तो मुझे बाकी बल्लेबाज तो चाहिए क्योंकि कोलकाता की तरफ से कोई तो रन बनाएगा। तो भैया मैंने श्रेयस अय्यर, रिंकू सिंह और यहां पर रसल द मसल को रख लिया। आप रमनदीप सिंह को ऐड करना चाहो कर लो, लेकिन बहुत ज्यादा रन की उम्मीद रमनदीप सिंह से करिएगा मत, ठीक है। अब यहां पर चेन्नई आती है बैटिंग करने। चेन्नई की तरफ से ऋतुराज गायकवाड़ अच्छा करते हैं, रचिन रविंद्र अच्छा करते हैं, अजिंक्य रहाणे जो स्पिन के आगे स्ट्रगल करते हैं वो यहां पर मैंने छोड़ दिए, उनको मैंने सबसे पहले ड्रॉप करा। फिर उसके अलावा मैंने जडेजा को पिक कर रखा है, डेरिल मिचेल को पिक कर रखा है। अगर कोलकाता का टॉप थ्री फ्लॉप होता है ना, उस केस में ये टीम वर्क करेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन देखोगे, रसल को मैंने कैप्टनसी दी है क्योंकि भैया पहले बैटिंग आएगी यहां पर कोलकाता की, तो सिंपली ये रन भी बना देंगे, प्लस डेथ ओवर्स में आपको आपके विकेट भी निकाल के दे देंगे, तो इनको कैप्टनसी दे दी। वाइस कैप्टनसी यहां पर मैंने सिंपली ऋतुराज गायकवाड़ को दे दी। तो अगर कोलकाता के टॉप थ्री फ्लॉप होते हैं उस केस में टीम आप ये लगा सकते हो। अब देखते हैं दूसरी टीम की तरफ। ये जो टीम है ये यहां पर सीएसके के फेवर में है। सीएसके अगर आज के मैच में पहले बैटिंग करती है और जितना भी टारगेट सीएसके देती है, चाहे वो 160 का टारगेट दे, 170 का टारगेट दे, 180 का टारगेट दे, जितना भी टारगेट यहां पे सीएसके देती है वो सारा का सारा जो स्कोर है वो सीएसके डिफेंड कर लेती है। उस केस में टीम क्या बनानी है, मैं मान के चल रहा हूं कि यहां पर ऋतुराज गायकवाड़ जब पहले बैटिंग कर रहे होंगे अच्छा करेंगे, ओपनर रचिन रविंद्रा भी साथ निभाएंगे, फिर दुबे और डेरिल मिचेल भी अच्छा करेंगे और रविंद्र जडेजा भी पहले बैटिंग के टाइम पे अच्छे पिक रहेंगे। इसलिए मैंने यहां पर सीएसके के टॉप फाइव बल्लेबाज पिक करे। आप कहोगे कि भाई अजिंक्य रहाणे, यार अजिंक्य रहाणे का स्पिन के आगे स्ट्रगल है, इसलिए मैंने उनको ड्रॉप करा है, वरना मैं जरूर रख लेता इस टीम में। अब यहां पर जब सीएसके ने पहले बैटिंग करके रन बना दिए तो यहां पर कोई ना कोई तो विकेट लेगा सीएसके के बॉल बल्लेबाजों की। तो मैंने यहां पर कोलकाता के डेथ ओवर्स के बॉलर कवर करे, मिचेल स्टार्क और रसल द मसल। मैं मान के चल रहा हूं सीएसके बढ़िया खेलती है, लेकिन आखिरी के जो चार ओवर होते हैं ना वहां पे सीएसके दो या तीन विकेट गवा के चली जाती है। तो वो जो दो तीन विकेट जाएंगी ना वो रसल और मिचेल स्टार्क के खाते में चली जाएंगी, इसलिए मैंने स्टार्क और रसल को लिया। क्यों? क्योंकि ये डेथ ओवर में कोलकाता के लिए बॉलिंग करेंगे। अब चेन्नई की आ गई यहां पर पहले, अब बॉलिंग आ गई अब चेन्नई की। चेन्नई की तरफ से भैया दीपक चहर को मैंने रखा। अगर दीपक चहर है यानी कि मैंने अपनी टीम में नारायण को ड्रॉप करा होगा और वेंकटेश अय्यर को मेरी टीम में नहीं है। अगर मैं दीपक चहर को रख रहा हूं इसका मतलब नारायण और वेंकटेश मेरी टीम में नहीं है। मुझे फिल सॉल्ट इस टीम में इसलिए रखने पड़े क्योंकि मैं हर टीम में धोनी साहब को नहीं रख सकता, इसलिए मैंने फिल सॉल्ट को टीम में रखा। मतीशा पथिराना को रखने का सेम रीजन कि भैया 150 के ऊपर की पेस जनरेट करते हैं और यॉर्कर डालेंगे वहां पे विकेट निकाल लेंगे। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भैया मैं जडेजा को कैप्टनसी दे रहा हूं क्योंकि 15-20 रन भी बना देंगे और यहां पर जो है दो विकेट भी निकाल देंगे। वाइस कैप्टनसी रसल को दे रहा हूं क्योंकि पहले अगर कोलकाता बॉलिंग करेगी तो डेथ ओवर्स में आके विकेट भी निकाल देंगे और जब यहां पर कोलकाता का टॉप ऑर्डर फ्लॉप होगा तो विद द बैट भी मुझे बीस पच्चीस रन बना के दे देंगे, इसलिए मैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी जडेजा और रसल को देके चल रहा हूं। अब यहां पर टीम देखते हैं दूसरी, यहां पर देखते हैं करेबियन ऑलराउंडर हिट। आप कहोगे करेबियन ऑलराउंडर यानी कि वेस्ट इंडीज के जो दो ऑलराउंडर हैं आज के मैच में हिट होंगे, यानी कि नारायण और रसल। अगेन आज के मैच में ये दोनों हिट होते हैं क्योंकि देखो एक टीम तो ऐसी मैं बनाऊंगा जहां पे नारायण अच्छा करेंगे, तो ये टीम तब के लिए है अगर नारायण चलते हैं तो नारायण को कप्तानी, वाइस कप्तानी रसल को, क्योंकि with the bat and ball दोनों से मेरे लिए काम आ जाएंगे। इन दोनों को बना दिया कैप्टन वाइस कैप्टन। इस टीम के अंदर मैंने जो है अपनी टीम में वेंकटेश अय्यर को नहीं रखा, ठीक है, पर वेंकटेश अय्यर मैंने नहीं रखे, लेकिन मैं दीपक चहर को इसलिए नहीं रख रहा क्योंकि खाली एक विकेट के लिए ना मैं वेंकटेश अय्यर की विकेट के लिए दीपक चहर को रखना नहीं चाहता, पहली चीज।
अब यहां पर देखोगे मैंने अपनी टीम में गायकवाड़, अय्यर, दुबे, रचिन रविंद्रा, जडेजा और मिचेल, जो मुझे स्पिन के अच्छे खिलाड़ी लगे वो रखे, क्योंकि श्रेयस अय्यर भी स्पिन अच्छा खेलते हैं। गायकवाड़, दुबे, जडेजा और मिचेल तो स्पिन अच्छा खेलते हैं। मैंने सीएसके के पास डेथ बॉलर्स रख लिए अपनी टीम में। सीएसके के डेथ बॉलर्स मैंने क्यों रखे, क्योंकि यहां पर अगर मान लो कोलकाता इस सिचुएशन में पहले बैटिंग करती है तो पथिराना और रहमान आके विकेट निकाल लेंगे। अगर सीएसके पहले बैटिंग करती है और मैच अगर 20 ओवर तक जाता है आखिरी ओवर में, तो भी पथिराना और रहमान को विकेट मिल जाएगी। इसलिए कैप्टन वाइस कैप्टन तो हम करेबियन खिलाड़ियों को करेंगे, क्योंकि मैं बोल रहा हूं करेबियन खिलाड़ी आज के मैच में हिट होंगे। अब देखते हैं तीन टीमें और, ये तीन टीमें थोड़ा सा आपको अलग देखने को मिलेंगी। सबसे पहली टीम की अगर मैं बात करूं तो ये टीम है कि आज के मैच में दोनों ही टीम के जो बेस्ट बैट्समैन है उनको मैं कैप्टन वाइस कैप्टन करूंगा। दोनों ही टीम के बेस्ट बैट्समैन कौन है भैया? मेरे हिसाब से चेन्नई के बेस्ट बैट्समैन ऋतुराज गायकवाड़ हैं, उनको मैंने करा कप्तान क्योंकि स्पिन भी अच्छा खेलते हैं। वाइस कप्तानी यहां पर मैं अपनी टीम में श्रेयस अय्यर को देके चलूंगा क्योंकि ये कोलकाता के अच्छे खिलाड़ी है और प्लस ये भी स्पिन अच्छा खेलते हैं, इसलिए। बाकी यहां पर मैंने अपनी टीम में सेफ खिलाड़ी पिक करे हैं, Russell the muscle, Daryl Mitchell, Ravindra Jadeja, Mustafizur Rahman, फिर पथिराना और वरुण चक्रवर्ती। वरुण चक्रवर्ती जो मेरे डिफरेंशियल खिलाड़ी थे उनको मैंने ऐड करा, क्योंकि मैं मान के चल रहा हूं कि यहां पे वरुण चक्रवर्ती को आज के मैच में कम से कम दो विकेट मिल जाएगी। उस केस में मैंने यहां पर देखोगे अपनी टीम में जो है नारायण को ड्रॉप करा। नारायण को मैं इसलिए ड्रॉप करके चल रहा हूं क्योंकि ओवर हिटिंग में वो विकेट भी फेंक जाएंगे और बहुत ज्यादा उनको विकेट भी नहीं मिलेगी, इसलिए मैंने यहाँ पे गायकवाड़ और श्रेयस अय्यर को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दी, क्योंकि स्लो विकेट के ऊपर ना नारायण का बहुत ज्यादा स्ट्रगल आता है, ये चीज ध्यान रखिएगा। अब डेथ बॉलर के खिलाड़ियों को हम कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे। अब दोनों ही टीम से डेथ बॉलिंग कौन करता है भैया? कोलकाता से डेथ ओवर में बॉलिंग रसल करते हैं और यहां पर चेन्नई से डेथ में बॉलिंग पथिराना करते हैं। हालांकि मिचेल स्टार्क और मुस्तफिजुर रहमान भी है, लेकिन जो मुझे विकेट टेकर लगते हैं रसल और पथिराना, इन दोनों को मैं सीवीसी करूंगा। क्यों? क्योंकि मैं मान रहा हूं डेथ ओवर्स में दोनों को दो दो विकेट मिलेगी, plus Russell the muscle with the bat भी मुझे थोड़े बहुत यहां पे रन बना के दे देंगे। अब इस टीम में देख के चलना, सबसे पहले मैंने अपनी टीम में वेंकटेश अय्यर, इसके अलावा सुनील नारायण को ड्रॉप करा। वेंकटेश सुनील को ड्रॉप कर रहा हूं तो मुझे कोई ना कोई तो बल्लेबाज चाहिए कोलकाता का। अय्यर मैंने रख लिया, सॉल्ट को मैंने अपनी टीम में रख लिया, रिंकू सिंह रख लिए और मैंने रसल द मसल रख लिए। फिर यहां पर अगर चेन्नई की तरफ से देखोगे तो गायकवाड़, शिवम दुबे, रचिन रविंद्रा, जडेजा और मिचेल को रख लिया। अगर सीएसके पहले बैटिंग करती है उस केस में ये टीम जरूर ट्राई करना। सीएसके की अगर पहले बैटिंग आती है उस केस में ये जो डेथ बॉलर वाला कॉम्बिनेशन है ये जरूर ट्राई करके चलना। अब एक टीम देख लो यहां पर है रन फेस्ट के अकॉर्डिंग। रन फेस्ट का मतलब मान के चल रहा हूं आज के मैच में रन बनेंगे और बहुत तगड़े रन बनते हैं, उस केस में टीम देख लो। सिंपली सॉल्ट को पिक करा, नारायण को पिक करा, वन डाउन के अय्यर, टू डाउन के अय्यर, फिर उसके बाद रसल द मसल प्रमोट होंगे। ठीक है, चेन्नई की तरफ से गायकवाड़, रचिन रविंद्रा, दुबे, रहाणे और डेरिल मिचेल, यानी कि दोनों ही टीम के जो टॉप फाइव बल्लेबाज हैं उनको मैंने टीम में लिया। मैं मान के चल रहा हूं कि दोनों ही टीम के जो टॉप फाइव बल्लेबाज है ना, अगर वो 160 160 दोनों ही साइड से बनाते हैं, ये टीम वर्क कर जाएगी।
कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करूं तो इस केस में कैप्टनसी में अपनी टीम में जो है यहां पर देके चल रहा हूं ऋतुराज गायकवाड़ को, वाइस कैप्टनसी में यहाँ पे पथिराना को देके चल रहा हूं। रीजन सिंपल सा है कि भैया मैं मान के चल रहा हूं चेन्नई विन करेगी तो चेन्नई की तरफ से गायकवाड़ एक अच्छी पारी खेल जाएंगे और पथिराना को डेथ ओवर्स में तीन विकेट मिल जाएगी, इसलिए मैं इनको यहां पर वाइस कैप्टन कर रहा हूं। तो ये जो छह टीमें हैं ना, ये छह टीमें मैंने थोड़ा सा यहां पर सिचुएशन के हिसाब से बनाई है, लेकिन आप अपने अकॉर्डिंग और भी टीमें बना सकते हैं। जो प्लेयर्स मैंने आपको बताया ना, उनका यूज करके आप और भी टीमें बनाएं, ये चीज ध्यान रखें, ठीक है। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो, वीडियो को लाइक करिएगा। टेलीग्राम चैनल से अगर आप लोग नहीं जुड़े हैं, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। चैनल को अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर, जब तक के लिए bye bye, thank you so much दोस्तों।